फ्रेंड्स, आज मैं प्याज वाली सिंधी Koki लाई हूँ, जो सिंधी लोग ब्रेकफास्ट में खाते हैं। तो इसमें गेहूं का आटा, प्याज, मिर्च, कोतमीर, नमक, अनारदाना, तेल लगता है। पहले मैंने गेहूं का आटा डाल दिया है, बाद में बाकी का सब प्याज, कोतमीर, ग्रीन चिली, नमक, अनारदाना डाल दिया है। इसको अब ऐसे ही मिक्स करके तेल डाल के मोन से अच्छे से पहले गूंद लेना है और प्याज का पानी छूटेगा उसी से पहले गूंदना है और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा कड़क टाइट गूंदना है, क्योंकि हम बीच बीच में हल्का हल्का पानी डालते हैं, प्याज का पानी छूटता है। देखो ऐसा टाइट गूंदना है, इसलिए पानी कम से कम डालना। और अभी मैं थोड़ा तेल डाल के ग्रीस करती हूँ पूरे आटे को ऊपर से। और इसी आटे को मैं बड़े बड़े पेड़े बनाती हूँ, बॉल्स होते हैं पर मैं वो पेड़े का शेप देती हूँ। और अभी ये तवे पे हल्का सा ए, एक दो सेकंड ऐसे गरम करती हूँ, समझो पाँच सेकंड आगे पीछे गरम करती हूँ, सेकाई करती हूँ तवे के ऊपर। और इसको अभी मैं पराठे स्टाइल बेल के और तवे के ऊपर मैं ऐसे सेक लेती हूँ धीरे धीरे और मीडियम टू स्लो फ्लेम में ऐसे सपोर्टर से उसको प्रेस कर कर के सेकना है। अगर सपोर्टर नहीं है तो हमें नैपकिन अच्छा लेना है और आगे पीछे दे तेल डालना है और इसको तेल डालने के बाद वापस मिक्स करके ऐसे सेकना है सपोर्टर से, इस तरह से प्रेस देना है। वापस थोड़ा दूसरी साइड में तेल डालो और पलटा के उसको वापस अच्छे से प्रेस करना है सपोर्ट से। या तो आप नैपकिन ले लो या कोई अच्छा सा ऐसा चमचा ले लो। और ये देखिए इस तरह से गुलाबी कलर हो जाना चाहिए, पूरा बिस्किट स्टाइल का texture आ जाना चाहिए। ये कितना सुंदर बन गया है। लाइक शेयर कमेंट कीजिए, बनाइए, एंजॉय।